तो चलिए आगे बढ़ेंगे पटवारी भरती परिक्षा के दो चरनों का आयूजन आज किया जा रहा है दुसरे चरन का आज आयूजन है सुबह 8.30 से 11.30 और दोपैर धाई बजे से 5.30 बजे तक परिक्षा होगी आज भी करीब 8 लाग परिक्षार्ती परिक्षा के लिए पंचिकरत है प्रतेक चरन में करीब 4 लाग परिक्षार्ती परिक्षा देंगे प्रदेश के तेई जिलों में 1177 परिक्षा केंद्रों पर परिक्षा का यूजन किया जा रहा है इदर जैपूर में आज 235 परिक्षा केंदरों पर परिक्षा कायूजन होना है। जैपूर में प्रतेक चरण में करीब 20,000 परिक्षा ती पंचिकरत है। चुली फिलालस खबर पर जाला जानकारी दिरीकली में दे दुसरे योगी हमारे साथ जुड़े हैं। मांचु मित्तल कोटा से हमारे साथ हैं और आशिस चोहान जैपूर से हमारे साथ जुड़े हैं। कोटा का पहले रुक लेते हैं। मांचु आपके पास सारा चाओंगी। आज दूसरे चरण पटवारी परिक्षा का दूसरा चरण है कि सरीगी की तस्वीरे साथ नहीं आ रही हैं और वेवस्ता फिलाल क्या की गई है और उत्सा जो परिक्षरती हैं उनमें कित्ता देखने को मिल रहा है। सार देखिए फिलाल आप तमाम जो स्टूडेंट है वो एक्जाम सेंटर पर पहुंच चुक थो आपसे शंप सब्सक्राइजर पर हम हैं। आपका रियक्शन क्या करें? आपका रियक्शन क्या करें? वो ये कि तमाम कोशिसों के बाद जो तमाम तयारियां और तमाम सक्ति जो कल हमने दिखाई थी, उन सब के बीच में कल बड़ी मुन्ना भाई की जो गेंग है, वो पुलिस के हत्ते चड़ी थी. इसकुल चार गिरफतारियां कोटा से हुई थी और छे जो अभ्यरती हैं उन्हें हिरासत में लिया गया था, उनसे पूस्ताज चल रही, यानि फिलाल उनसे बड़ी पूस्ताज जो है वो फिलाल चल रही, आपको बता दें कि इस पूरे मामले में सबाई मादोपुर पुलिस SOG को जो है वो इन्पुट मिला और कोटा पुलिस इस पूरे उप्रेशन में सामिल हुई, आरकेपुरम ठाना इलाके में मुन्ना भाई बनकर परिक्षा दे रहे, जालोर निवासी, नरेश विशनोई को सेंटर से गरफतार किया गया, इसके साथ में आपको बता दें, इसक और मूल अभ्यरती अनुराग मीना को यहाँ पर गरफतार किया गया, एडिसनल स्बी प्रिवीन जैन ने खुद इस पूरे मामले को लेकर के एक टीम बनाई थी, आपको बता दें कि आधार कार्ड पर फोटो चेंज करके सिस्टम की आँखों में धूल जोकने का यह प्रया बड़ा एक सुरक्षा का चक्रव्यू तैयार किया है, हर एक्जाम सेंटर पर चारटी में बनाई गई हैं, एक हजार के करीब पुलिस कॉंस्टेबल आरेसी के जबान, एसपी रेंक के अधिकारी, डीएसपी रेंक के अधिकारी पूरी एक टीम तैयार की गई है, लेकिन इ तमाम कोशिसों के बाद में, तमाम सकती के बाद में भी इस तरह के जो मामले हैं वो कोटा से देखने को कल के दिन में मिले, पहले दिन में मिले, आज जब दूसरा चरण है और दूसरे चरण की तीसरी जो पारी है, वो सुबह की है, वो हो रही है, तो फिलाल कह सकते हैं कि तमाम जो अब्यरती हैं वो एक्जाम सेंटर पर एंटर कर चुके हैं ठीक साड़े आट बजे ये परिक्षा सुरू हो जाएगी। फिलाल राजानी जैपूर में देखने को मिल रही है क्योंकि बड़ी संख्या में जो परिक्षार्ती हैं वो राजानी जैपूर में एक्जाम देनी के लिए पहुचे हैं। इसको गिरफतार किया है जो पहले रीट की परिक्षा दे चुका अभ्यरती और उसके बाद में पट्वारी की परिक्षा दे चुका है। सुनील जो कल सोडाला में परिक्षा देने के लिए डमी कैंडिडेट बन कर आया था और आज ये पहले तो जोतपूर में और उसके बाद में 200 किलोमीटर की दूरी पर जालोर में परिक्षा देने वाला था। कि गिरो कितना सक्रिय है और कितना बड़ा है इसका अंदाजा हम लगा नहीं सकते हैं क्योंकि आज यदि कल पुलिस उसे नहीं पकरती तो आज भी वो जोतपूर और जालोर में परिक्षा देने आता और उसके साथ साथ जो रामलाल है गिरो का जो सरगना है उसे पुलिस अ नहीं कर पाई है यानि कि कह सकते हैं कि कितना बड़ा सरगना है जो राजस्थान में चल रहा है कह सकते हैं पहले रीड की परिक्षा देता है 26 सितंबर को और उसके बाद में वो पटवारी की परिक्षा देने भी आता है और आज भी वो परिक्षा देता यदि पुलिस उसे गिरफतार नहीं करती, 31 लोगों को पुलीस ते गिरफतार करा है, इंटेनेट पुरी तरह से बंध है, पुलीस की चाक्चोबंध है वो भी की गई है, लेकिन इसके बावजूद भी नकल रोकने में पुलीस प्रशासन और पूरा प्रशासन है, वो पुरी तरह से फेल साबित हो रहा है, हमने कुछ कैंडिडेट से भी बात की, कुछ अभ्यरतियों से भी बात की, उनका यही कहना था कि सरकार अध्यादेश लाएगी, तब इस पर नकल पर लगाम लगाया जा सकता है, लेकिन कई अभ्यरति ये भी कह रहे थे कि इस पर पूरी तरह से लगाम नहीं आते हैं, जिस तरीके से 26 सितंबर को परिक्षा देकर अचानक से आराम से चला गया और उसके बाद में आज भी परिक्षा देता और कल भी परिक्षा के सेंटर के भार से ही उसे पुलिस ने गिरफतार किया है, ऐसे में बहुत बड़े सवाल उठते हैं कि परिक्षा छोटी आज आठ लाग अभी परिक्षा देंगे, जिसमें दो दो शिफ्ट में परिक्षा होगी, पहले चार लाग और दूसरे में चार लाग अभी परिक्षा में बैठेंगे, राजधानी में जैपूर की बात करता हूँ, तो 235 जो केंदर है, वो जैपूर में बनाये गए हैं, जिसमें तकरीबन 90,000 परिक्षा बैठेंगे, देखिए चुनोती ये नहीं है कि अभ्यरती घर जा रहे हैं, घर से जा रहे हैं, वो चुनोती इस बात की नहीं है, चुनोती इसी बात की है कि नकल पर कैसे लगाम लगाया जाए, क्योंकि रीट में इतने बड़े इस्तर पर पुलीस प्रशासन ने इंतिजाम किये थे, सरकार ने इंतिजाम किये थे, लेकिन इसके बाउजुदी नकल रोकने में पूरी तरह से फेल साबित हुए हैं, अब प्रशासन के, और क्या अब ये माना जाए कि पटवारी की जो परिक्षा है, वो भी कही न कही जो नकल गिरो हैं, जो मुन्ना भाई है, उनकी भेट चड़ गई है, बिल्कुल कहा, सवालों में हैं, क्योंकि लगातार इस तरह के गिरो जो है, वो पुलीस गिरफतार कर रही है, और ऐसे कई गिरो भी हो सकते हैं, जो अब तक पुलीस के संग्यान में नहीं है, जिन्हें पुलीस अभी तक गिरफतार नहीं कर पाई है, क्योंकि लगातार इस तरह के केसे इस लगातार सामने आ रहे हैं, कल राजस्थान में 31 लोगों को गिरफतार किया है, पुलीस ने, जो इन सरगना से जुड़े हैं, जो डमी कैंडिडेट बनके दूसरी की जगे आये हैं, और उनमें से एक स अपसे बड़ा जो सरगना था, वो सुनील और जो कह सकते हैं, ओम प्रकाश और रामला, ये तीनों सरगना में शामिल थे, जो सुनील था, वो LDC था, यानि सरकारी सेवा में रहते हुए वे परिक्षा देने आये करता था, और दूसरी बात ये हैं, कि सुनील जो है, वो पूरी तरह से डमी कैंडिडेट भेजता था, और सुनील आज ही अपने भाई की परिक्षा देने के लिए जोतपुर जाता और उसके बाद में जालोर जाता, यानि कि कह सकते हैं कि सरगना बहुत बड़ा है, और उसे पुलीस भंडाफोर लगातार कर रही है, लेकिन अभी भी ऐसे कई सरगना हो सकते हैं, जिनका पुलीस अब तक पहुच नहीं पाई है, ऐसे में बड़े सवाल तो बहुत है, क्योंकि लगातार नकल पर गिरो, पुलीस लगातार पकड़ रही है, लेकिन उस पर लगाम लगाने के लिए पूरी तरह से फेल साबित हो रही है, क्यो नकल गिरों से कई अभ्यर्टियों से और भी बात चीते, उनका ये कहना था कि यदि अध्यादेश सरकार लेकर आएगी, तो कहीं न कहीं इसकर लगाम लग पाएगी, लेकिन कई अभ्यर्टिय ऐसे भी थे, जो काफी हताश थे, काफी निराश थे, कि बोला, इन पर सरकार या फिर प्रशासन पूरी तरह से लगाम लगाने में सफल नहीं होगी, इसी तरह से ये जो क्रम है वो लगातार जारी रहेगा और हमें निराशा होती रहेगी, तो काफी कैंडिडेट हमें ऐसे भी मिले, जो काफी निराश थे, इस बास से कि 31 लोगों को पुलिस ने अफ्तार जरूर किया है, लेकिन कई न कई सवाल जरूर खड़े होते हैं, चाहिसे परिक्षा बड़ी हो या छोटी हो, उसमें हर तरह के जो परिक्षा है, उसमें कई न कई ऐसे नकल गुरू है, जो लगातार सामने आते हैं, तो काफी चुनौती है प्रशासन के लिए कि आज भी किस तरह से शांती पूर्वक परिक्षा हो और किस तरह से जो ऐसे कैंडिडेट को रोका जाए, जो डमी कैंडिडेट बनकर आ रहे हैं, या फिर नकल में शामिल हो रहे हैं, इमान शो, देखे, सब चीजों के बारे में आशिश ने बताया कि किस तरीके से तमाम दा ये मामला साबने आता है कि कई जगा पर प्रशन पेपर है, वो पहले से ही इन अकल गिरों के पास पहुँच चुका है, तो क्या आप ये माना जाए कि कही न कही एक्जामपल सेट करनी की कोशिश में सरकार फेल साबित हो रही है, प्रशासन फेल साबित हो रहा है और ऐसे इसक लिए एक एक एक्जामपल सेट यहाँ पर नहीं कर पा रहा है प्रशासन फेल बहुत वाजब सवाल आपने किया है और ये सवाल कही न कहीं हर स्टूडेंट चाहता है कि जो हर अब्यरती जो कड़ी मेहनत के बाद में, कड़े संगर्स के बाद में ऐसी परिक्षाओं पहुंसता है, पहली बात तो ऐसी भरतियों को लेकर के लंबा इंतजार ऐसे अब्यरती कर रहे होते हैं, जब परिक्षा आती है तो वो कड़ी मेहनत करते हैं, और मेहनत पर अगर कोई ऐसा फरजी सक्स आकर के, ऐसे जालसाज आकर के, ऐसे गिरों के सरगना आकर के, अगर फरजी वाड़ा हो रहा है उसका खुलासा किया इसके बाद में रीट की परिक्षा हुई रीट की परिक्षा के अंदर किस तरह से फरजी वाड़ा हुआ वो हमने देखा पूरे प्रदेश के अलग-अलग हिस्सों में कारवाईया हुई कारवाई के बाद में अगर आपको बता दें कि अब फिलाल पटवारी की परिक्षा है पटवारी की परिक्षा के अंदर सरकार के तरफ से खुद तमाम जिलों के अंदर सक्ती की गई सक्ति के बाद में ये देखा गया कि पूरी तरह से सांतिपूर्वक ये परिक्षा होगी, किसी तरह का कोई गड़वर जाला इस परिक्षा के अंदर सामने नहीं आएगा, ऐसी उम्मित कीज आ रही थी, लेकिन जिस तरह से पहले ही दिन पठवारी की परिक्षा के अंदर, र अलत तरह से एकजाम के अंदर एंट्री करने वाले थे, कर रहे थे, या मेहनत कर जो स्टूडेंट है, उनके हाक पा डाका डाल रहे थे, वो अलग-अलग जगे से गिरफ्त में आए, लेकिन अब अपने आप में ये बहुत बड़ा सावाल है, कि एतने बड़े पैमाने पर राजस्तान के अलग-अलग जलों में जब कारवाई हुई, तो किस हद तक कह सकते हैं कि ऐसे जालसाज सकरी हैं, वो पूरी तरह से सामने हैं, और सरकार की तरफ से तमाम जो कोशिस हैं, उन्हें धता बता करके, उनको कही न कहीं फेल करने की जो कोशिस हैं, वो आकिरकार हर बार ये करते हैं और करने में काम्याब भी हो जाते हैं जिस तरह की जो कारवाई हुई उनसे पूरी तरह से इस पस्ट यही होता है जी चलिए बिलकुर और उमीद की जा रही है इमांचो और आशिश की दूसरे चरन की जब आज परिक्षा हो रही है तो वह ऐसी गड़ बड़ी ना देखने को मिली जिस प्रकार की कल मिलीती चलिए बहुत धन्यवाद आप दोनों का तमाम अपडेट देने के लिए तमाम तस